जो है इरूप में राश्टबाद इस चेप्टर से रिलेटिट मैट्रिक बोर्ड एक्जाम की पॉइंट ओव व्यू से कुछ इंपॉंटेट ऑब्जेक्टिव कोशन है जो या तो पूछे गए हैं या आगे पूछे जा सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं ली हो का Haade hai पुछ्ट कोशच है यह इर्योफ की अस्थास्थापना पीस हिपैं यह इंडिंब उटिप प्डाबी यह प्रिर पढ़ते वक्त भिशिए भी हम इसके बादे में डिसकेसन किये थे Cia kaip쳤 यहां परान सर घ्じाएगा थे मेजनी चलिए नेश्ट कोश्चन देखते हैं युनान की स्वतंता संग्राम में किसकी प्राजे हुई रूस की तुर्की की युनान की फ्रांस की युनान की सवतंता संग्राम में तुर्की की प्राजे हुई थी तेहां प्रांस रहो जाएगा भी नेश्ट कोश्चन देखते गरिवाल्डी पेशे से क्या था फिपाई किसान जमिदार नाबिक तो गरिवाल्डी पेशे से एक नाबिक था तो यहां पर आंसर हो जाएगा दिल यह कुश्चन देखते हैं काउंट काबूर को विक्टर इमेनुवेल ने किस पद पर निव्ट किया सेनापती, फ्रांस मिराजदूद, प्राधान मंतरी, ग्रीम मंतरी तो काउंट काबूर को विक्टर इमेनुवेल ने प्राधान मंतरी के पद पर निव्ट किया था तो यहां पर आंसर हो जाएगा C, प्राधान मंतरी चलिए नेक्स कुश्चन देखते हैं रक्त एवं लोग की निती का अवलंबन किस ने किया था? मेजनी ने, हिटलर ने, बिश्मार्क ने, बिलियम वन ने तो रक्त एवं लोग की निती का अवलंबन जो किया था वो बिश्मार्क ने किया था तो यहां पर आंसर हो जाएगा C, बिश्मार्क नेस्ट कुशन देखें हैं नेकुणिß के द्यौर्बारा किस सासक बंथ न्यक्शन क के अधने हैं थिन्हेस वर्ट अल्याक एलिय स्गिलन और्लेस्ट के दूल दौर्द में जो है बुरू बंथ की प्रस्थाप्न की गई थि नेपोलियन के यू का एंज जाएगा वहREAM traum जन्मन राइन राज का निर्मान किस ने किया था तो लुई अधर्मा नेपोलियन बोनापार्ट नेपोलियन थर्ड बिश्मार्क जन्मन राइन राज का जो निर्मान किया था वो नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था तेहां पर आंसर जो हो जाएगा बी नेपोलियन बोना पाद चलिए नेक कोरशन देखते हैं नेक कोरशन देखते हैं 183 कि करांटी के बाद फ्राश में किस परकार का शार्सन अस्थापित हुआ निरंकुष राज्टंत्र, संगे शासन वेस्ता, गन राज, सवेंधानिक राज्टंत्र तो 38 के करांती के बाद जो है फ्रांस में निरंकुष राज्टंत्र का शासन अस्थापित हुआ तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा निरंकुष राज्टंत्र चलिए next question देखते हैं Act of Union किस बर्स पारित हुआ 1688 में 1787 में 1788 में 1807 में Act of Union जो पारित हुआ था वो 1688 से भी हुआ था तहां पर आंसर जो हो जाएगा A 1688 से भी है चलिए next question देखते हैं सेडवा के यूद में किस की प्राजे हुई प्राशा की, शाडनिया की, आस्ट्रिया की, नेपल्स की सेडवा की यूद जो हुआ था वो आस्ट्रिया और प्राशा के भी हुआ था जो जिसमें आस्ट्रिया की हार हुई थी यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो C हो जाएगा चलिए next question देखते हैं किस यूद के बाद जर्मनी का एकिकरन पूरा हुआ किरीमिया का यूद, शेडवा का यूद, प्रसा डेनमार्क यूद या शेड़ान का यूद तो जो यह जर्मनी का एकिकरन हुआ था, वो शेड़ान का यूद के फ़ल सुरूप हुआ था, तो यहां पर आंसर जो हो जाएगा वो D हो जाएगा, शेड़ान का यूद, चलिए next question देखते हैं नेपोलियन ने जर्मनी में किस संग की अस्थापना किये, ट्रांस्पेडेन शंग, सिसेपलाइन संग, राइन संग, इनमें किस किसी की नहीं, तो नेपोलियन ने जो है जर्मनी में एक राइन संग की अस्थापना किये थी, तेहां पर जो आंसर हो जाएगा, वो C हो जाए ने फ्रांस ने तो जलवारीन की अस्थापना जो की थी वो प्रसा ने की थी तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए प्रसा चलिए नेक्ट कोशन देखते हैं हंगरी की भासा क्या थी इतालवी मैंग्यार पोलीस फ्रेंच तो हंगरी की जो भासा है थी वो जर्मन राइन राज का निर्मान किस ने किया था लुई अठर्मा नेपोलियन बोना पार्ट लेपोलियन था भीश मार्क तो जर्मन राइन राज का जो निर्मान किया था वह नेपोलियन बोना पार्ट ने किया था यहां पर जो आंसर हो जाएगा वह बी हो जाएगा नेपोल इरोप में राष्टवाद की पहली अश्पष्ट अविव्यक्ति कब हुई 1789 की फ्रांसेशी करांती के साथ 1830 की फ्रांसेशी करांती के साथ 1848 की फ्रांसेशी करांती के साथ या इन में से कोई नहीं तो इरोप में जो राष्टवाद की पहली असपष्ट अवी बेखते हुई थी वो 1789 की फ्रांसेसी करांते के साथ हुई थी यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो A हो जाएगा चलिए नेक कोशन देखते हैं मेटर्नी का पतन किस बरस हुआ मार्च 1848 इसवी में अपरेल 1848 इसवी में मैं 1848 इसवी में जून 1848 इसवी में मितर्नी का जो प्रतन हुआ था वो मई 1848 इसवी की करांते के फर्सरूप हुआ था यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो मई 1848 इसवी में नेक्स कोशन देखते हैं के इत count कि इत कि तत क्या गया था वह बुर्ग बंस कि दोरा क्या घया था जी या आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा बुरू बंस चल्य नेक्ट कोषन देखे इटली एवं जर्मनी के एकिकरन के बिरूद निमलिकीत में से कौन सा देश था प्रसा ऑस्ट्रिया इंग्लैंड तो इटली एवं जर्मनी के एकिकरन के बिरूद जो था वो ऑस्ट्रिया था तहां पर जो आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा ऑस्ट्रिया नेश कोशन देखते ह मेजनी का संबन किस संगठन से था लाल सेना चेका लाल कूर्ती कारवोनारी मेजनी का जो संबन था वो कारवोनारी संगठन से था तेहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी कारवोनारी चलिए नेश कोशन देखते हैं जालवरीन एक संस्था थी बेपारियों की, करंतिकारियों की, बुधि जीवियों की या सामानतों की जालवरीन जो एक थी वो बेपारियों की एक संस्था थी तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये बेपारियों की चलिए नेश कोशन देखते हैं 1829 के एडया नोपल की संदिग किस देश के साथ हुई हंगरी तुरकी युनान पोलेंड तो 1829 के एडया नोपल की जो संदिग हुई थी वो तुरकी और युनान के बीच हुआ था तो यहां पर आंसर जो हो जाएगा वो भी हो जाएगा तुरकी काउंट काबूर को विक्टर इमोलियन ने किस पदपर नियुक्त किया था ग्री मंतरी, शेना पती, फ्रांस का राजदूत, प्रधान मंतरी तो काउंट काबूर को विक्टर इमोलियन ने प्रधान मंतरी के पदपर नियुक्त किया था यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D-Pradhan-Mantri चलये next question देखते हैं गैरिवाल्डी पेसे से क्या था? नाविक था, किसान था, सैनिक था, दार्शिनिक था गैरिवाल्डी जो पेसे से एक नाविक था तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा A. नावी. चलिए next question देखते हैं. इटली एवम जर्मनी बरतमान में किस महादेश के अंतरगत है? धचनी अमेरिका, यूरोप, उतरी अमेरिका, पश्चमी असिया. इटली एवम जो जर्मनी है, वो बरतमान में उरोप, महादेश के अंतरगत आते हैं. तो आंसर हो जाएगा B. उरोप. चलिए next question देखते हैं. रक्त एवम लोग की निती का अवलंबन किस ने किया था? हिटलर, बिल्यम पर्थम, विश्मार, मेजनी. तो रक्त एवम लोग की जो निती का अवलंबन किया था, वो बिश्मार्क ने किया था. तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा C. बिश्मार्क. चलिए next question देखते हैं. इरोप बासियों के लिए किस देश का साहित एवम ग्यान प्रेना सुरोत रहा? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा D. यूई नान. चलिए next question देखते हैं. फ्रैंकफर्ट की संदी कब हुई? 1871 में, 1870 में, 1866 में, 1864 में. फ्रैंकफर्ट की जो संदी हुई थी, 1871 में हुई थी. तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा A. 1871 में. चलिए next question देखते हैं. किस यूद के बाद जर्मनी का एकिकरन पूरा हुआ? प्रासा डेन्मार्क यूद, शेडाउन का यूद, शेडवा का यूद या किरिमिया का यूद? तो जर्मनी का जो एकिकरन हुआ, वो शेडाउन का यूद के फल्सुरूप हुआ. तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा B. शेडाउन का यूद. चलिए next question देखते हैं. यंग इरोप की अस्थापना किस ने की थी? काबूर ने, भिस्मार्क ने, मेजनी ने, गरिवाल्डी ने. तो यंग इरोप की जो अस्थापना किती, वो मेजनी ने किया थी. तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा C. मेजनी. चलिए next question देखते हैं. यंग इटली की अस्थापना किस ने की? गरिवाल्डी ने, मेजनी ने, भिस्मार्क ने, या काबूर ने. यंग इटली की जो अस्थापना किया थे, वो मेजनी ने किया थे. तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा B. मेजनी ने. चलिए next question देखते हैं. शेडाउन का यूद कब हुआ था? 1867 में, 1868 में, 1870 में, 1871 में. शेडाउन का यूद जो हुआ था? वो 1870 में हुआ था. यहाँ पर आंसर हो जाएगा C. 1870 में. चलिए next question देखते हैं. सन 1870 में, प्रांस एवं प्रसा के बीच यूद कहां हुआ था? शेडाउन में, या शेडाउन में, या साइडाईन में, या फ्रेंकफर्ट में. तो जो प्रांस और प्रसा के बीच हुआ था, 1870 में, वो शेडाउन में हुआ था. तेहां पर आंसर हो जाएगा A, शेडाउन. चलिए नेक्ष कोशन देखते हैं. बीना सम्मेलन किस वर्स हुआ? 1815 में, 1820 में, 1825 में या 1830 में. तो बीना सम्मेलन जो हुआ था, वो 1815 में हुआ था. तेहां पर जो आंसर हो जाएगा, हो जाएगा A, 1815 में. बीना किस देश की रजधानी है? फ्रांस, इंग्लेंड, ऑस्टिया, रूस. तो बीना जो है वो ऑस्टिया की रजधानी है. तेहां पर जो आंसर हो जाएगा C, ऑस्टिया. चलिए नेक्ष कोशन देखते हैं. कृमिया का यूद किस बर्स हुआ? तो क्रीमिया को जो यूद हुआ था, वो 1854 में हुआ था, इसलिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा A 1854, चलिए नेक्ष्ट कोईशन देखते हैं राष्टबाद अवधारना का जन किस घटना से माना जाता है? पुनर जागनन, धर्म सुधारांदोलन, गौरपून करांती, फ्रांस की करांती तो राष्टबाद अभधारना का जो जन्म हुआ वो फ्रांस की करांते के फलसरूप हुआ था तेहां पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D. फ्रांस की करांते चलिए नेश्ट कोशन देखते हैं नेपोलियन सहीता किस बर्ष लागू की गई? तो नेपोलियन सहीता जो लागू क्या गया था वो अठारासो चारेश्व में क्या गया था तो यहां पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D. फ्रांसो चारेश्व में चलिए नेश्ट कोशन देखते हैं बेना सम्मेलन कॉंग्रेस का जो अध्यच कौन था? नेपोलियन बोनापार्ट, लुई अठर्मा, चार्स हेलवार्ट या मेटर्निक तो बेना सम्मेलन का जो अध्यच था वो चांसलर मेटर्निक को बनाया गया था इसलिए आपे आंसर हो जाएगा D. मेटर्निक चलिए नेश्ट कोशन देखते हैं मेटर्निक बेवस्ता का उद्देश क्या था? गनतंत्र की अस्थापना करना, परजातंत्र की अस्थापना, पुरातन बेवस्ता की अस्थापना करना या नेपोलियन की अस्थापना करना तो maternick वियस्ता का जो उद्देश था वो पुरातन वियस्ता की अस्थापना करना था तेहां पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा C पुरातन वियस्ता की अस्थापना करना चलिए next question देखते हैं काउंट काबुर की मेर्थिव किस वर्स हुई? 18 इसवी में, 1862 में, 1864 में या 1866 में? तो काउंट काबुर की जी मेर्थिव हुई थी, वो 1862 इसवी में होगा था. तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा B, 1862 में. चलिएने इस कोशन देखते हैं. इटली और जर्मनी के एक इकरन का बिरोधी कौन था? आस्ट्रिया, प्रांस, ब्रिटेन, डूस. तो इटली और जर्मनी के एक इकरन का जो बिरोधी ही था, वो आस्ट्रिया था. तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा A, आस्ट्रिया. चलिए नेश कोशन देखते हैं जर्मनी का एक एक करन किस बर्स पूर्ण हुआ 1866 में, 1864 में, 1870 में या 1871 में तो जर्मनी का जो एक एक करन हुआ था वो 1871 में हुआ था यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D 1871 में चले रनेश कोशन देखते हैं लाल कूर्थी का गठन किसने किया था? मेजिनी ने, काबूर ने, गलेवालदी ने, बिसमारक ने दो लाल कूर्थी का जो गठन किया थे वह गलेवालदी ने किया था ठोई हाँ पर आंसर हो जाएगा C. गलेवालदी ने चलिए next question देखते हैं जलवराइन संग की अस्थापना किस बर्स हुआ 1830 में, 1832 में, 1834 में या 1836 में तो जलवराइन की संग की अस्थापना जो हुआ था वो 1834 ही हुआ था तिहां पर आंसर हो जाएगा C, 1834 ही चलिए next question देखते हैं गौश्टिंग की संदी किस बर्स हुई? 1864 में, 1865 में, 1866 में, 1870 में तो गौश्टिंग जो संदी हुई थी वो 1865 ही हुआ था तिहां पर आंसर हो जाएगा B, 1865 में चलिए next question देखते हैं येरोपी सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? इटली को, प्रांस को, इंगलैंड को, युनान को तो येरोपी सभ्यता का पालना जो है वो युनान को कहा जाता है तिहां पर जो आंसर हो जाएगा वो D हो जाएगा युनान को चलिए next question देखते हैं एर्डिया नोपल की संदी किस बर्स हुई? 1829 में, 1830 में, 1831 में या 1832 में तो एर्डिया नोपल की जो संदी हुई थी वो 1829 सभी हुआ था तो जो यहां पर आंसर हो जाएगा A 1829 में चलिए next question देखते हैं शेडाउन का यूद किनके बिच हुआ? आस्ट्या प्रसा, फ्रांस डेन्मार्क, इडली रूम या फ्रांस प्रसा तो शेडाउन का जो यूद हुआ था वो फ्रांस और प्रसा के बिच हुआ था 1830 में, 1832 में, 1834 में या 1836 में इनान को जो है 173 राष्टर 1832 इस्वे में घोशित किया गया तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B 1832 इस्वे में चलिए next question देखते हैं कि संदी द्वारा जर्मनी का एकिकरन पूरा हुआ देन्मार की संदी, गैस्टिम की संदी, प्राग की संदी, फ्रैंकफर्ट की संदी तो यह जर्मनी का एकिकरन जो हुआ था वो फ्रैंकफर्ट की संदी की फ़र्च सुरूप हुआ था तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D फ्रैंकफर्ट की संदी चलिए नेक्ट क्योशन देखते हैं हंगरी की राजधानी है तो तुर्की, बुड़ा पेष्ट, प्रसा, शिडाउन हंगरी की जो राजधानी है वो बुड़ा पेष्ट है तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भी बुड़ा पेष्ट चलिए नेश्ट कोशन देखते हैं गीजो कहां का प्रधान मंतरी था? प्रसा का, तुर्की, फ्रांस का, शिडाउन का तो गीजो जो है वो फ्रांस का प्रधान मंतरी था तो यहां पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा C, फ्रांस चलिए, नेस्ट कॉशन देखते हैं, सेदोवा का यूद किन की बीच हुआ था? सेदोवा, यूद के बीच हुआ था? B, Ostia Prasa चलिए नेटिक कोशन देखते है ओर्टो को निमनिमे से कहां का राजा घोसित किया गया रूस का, युणान का फ्रांस का, जर्मनी का ओर्टो को जो है वो युणान का राजा घोसित किया गया था तो यहाँ पर जो आनसर हो जाएगा तो यह सभी important objective question थे इसे आप जरूर से 2-3 बर पढ़ ले ताकि देखते देखते याद हो जाए और रट्टा लगाने का जरूरत नहीं पड़े तो चली दोस्तों मिलते हैं next video के साथ thank you